आपके रसोई में भी मजूद है वजन बढ़ाने के उपाए आजमा कर देखें बिलेंगे बहतरीन फायदे नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है टुरगानुसार में एक और इंपोर्टन वीडियो के साथ आकारसक सरीर किसी को भी अपनी और खीच सकता है जिसके लिए सरीर का फिट रहना बहुत जरूरी है देखा गया है कि मोटापे के साथ साथ सरीर का दुबलापन वैक्तित को बोरी तरह प्रभावित करता है खास कर युवाओं में ये एक चिंता का विशह बन चुका है एक तरब जहां दुनिया के 70% लोग लगभग वजन बढ़ने से परसान है तो वहीं 20% अपने दुबले वन के वज़ा से परसान है सिर्फ 10% लोग ही हेल्दी लाइब एंजॉय कर रहे हैं कमजोड़ी से फर्क सबसे पहले सरीर के बारी इस से परदिखता है अब दुबले लोगों को परसान होने की ज़वरत नहीं है बस कुछ आसान तरीके को अपना कर अपनी लाइब से ये समस्या को हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं जिनकी मदद से आपका वजन आसानी से बढ़ सकता है आये फिर जानते हैं कि क्या है इन आसान तरीके जिनकी मदद से आप अपने दुबले पन की समस्या को से छुटकारा पा सकते हैं ऐसा नहीं है कि सिर्फ चार दिन ज़्यादा खाने से वजन बढ़ जाता है क्योंकि हर किसी के सरीर की पाचन किरिया एक अस्तर पर जाकर संतलित हो जाती है ऐसे में खाने पीने में जरा से भी परिवर्तन होने पर सरीर पर विप्रीत प्रभाव दिखाई देने लगता है अब यदि कोई अचानक से ज़्यादा खाना सुरू कर दे भी तो ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि कम समय में ही उसके भीतर फैट का डिपोजीशन होना सुरू हो जाएवाद साथी में बिना थकान के स्टिमिना का भी होना एक लंबी प्रिक्रिया है इसके लिए कम से कम साथ दिन की आ सकता होती है हालाएं कि बहुत बड़ा परिवर्तन साथ दिने में भी नहीं देखने को मिलता लेकिन फिर भी भेगती खाने में परिवर्तन करके 5-8 किलो वजन तक कुछ दिनों में भी घटा बढ़ा सकता है तो दोस्तों आए जानते हैं कम वजन का वास्तों में क्या मतलब है अंडरवेट होने को 18.5 से नीचे बाड़ी मॉस इंडेक्स यानि की BMI की रूप में परिवासित किया गया है यह इस च्टम स्वास्त को बनाये रखने के लिए आवैसक सरीर दर्ब्रमान से कम होने का अनुमान है इसके विपरीद 25 से अधिक वजन अधिक माना जाता है 30 से अधिक मोटे माने जाते हैं पैमाने के साथ कई समस्या हैं जो केवल वजन और उचाय को देखता है यह मास्पेसियों को ध्यान में नहीं रखता कुछ लोग सभावेक रूप से बहुत दुबले पतले होते हैं लेकिन फिर भी सस्त होते हैं इस पैमाने के अनुसार कम वजन होने का मतलब यह नहीं है कि आपको स्वास्त समस्या है अंडरवेट होना पूरसों की तुन्ना में लड़कियों और महिलाओं में लगभग 2-3 गुना अधिक होता है भारत में 20 साल और उससे अधिक उम्र के एक परतसत पूरसों और 2-5 परतसत महिलाओं का वजन कम है आईए दोस्तों जानते हैं दूबले पन से आखिर क्या नुकसान है पतले दूबले होने के कारण आपकी हड़ी अकसर प्रॉपर कैलसियम ने मिलनी की वज़े से कमजोड रह जाती है फैट की कमी के कारण शरीर की तचा में रूखापन रहता है जिसकी वज़से आपकी स्किन दिन पर दिन बेजान सी नजर आने लगती है अंडरवेट लोगों का सरीरिक विकास बाकी समान लोगों की तुलना में बहुत धीमी गद से होता है ये डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन, उदासी, मायोसी जैसी समस्याओं को भी जैन में देता है दुबले पतले वक कम वजन वारे लोगों में अक्सर पेट और लीवर की समस्याओं के साथ साथ लो इम्मिनिटी की तिकत भी रहती है अब दुबले लोगों को परसान होने की जरूरत नहीं है, बस कुछ आसान तरीके अपनाने पर उनकी लाइब से ये समस्याओं दूर हो जाएगी जिनकी मदद से आपका वजन आसानी से बढ़ सकता है आईए फिर जानते हैं कि क्या है वो आसान तरीके जिनकी मदद से आप अपने दुबले पन की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं दुबला पतला सरीर होने से क्या आप भी लोगों के सामने आत्मिस्वास के साथ खड़े नहीं हो पाते हैं ये एक अच्छी बाडी होने से हमारा आत्मिस्वास खुद वखुद बढ़ जाता है कमजोड लोग अपने दुबले पन की वज़े से अपने दोस्तों और रिष्दारों के सामने सरमिंदगी मरसूस करते हैं कई लोगों का वजन खुब खाने के बाद भी नहीं बढ़ता और वह कमजोड ही रहते हैं कई कोसिस करने पर भी वजन नहीं बढ़ता वजन बढ़ाने के लिए डाएट काफी माइनर रखती है ऐसा नहीं है कि खाना ही वजन कम होने का कारण है यह जेनेटिक भी हो सकती है लेकिन कहा सकते हैं कि हमारा खान पान ही इसका सबसे बड़ा कारण हो सकता है कई लोग वजन बढ़ाने के लिए घरुरुपाय भी अपनाते हैं कई लोगों को आपने देखा होगा कि बेहा दुबले पतले होते हैं, ऐसे लोग अक्सर अपने दुबले पतले सरीर के कारण सरमिन्दगी मसूस करते हैं, दरसल खान पान पर ठीक से ध्यानना देने के कारण ऐसा होता है, अगर आप भी ऐसे दुबले पतले लोगों में से एक हैं तो आपको कुछ आसान घहरेलू उपायों को अपनाने की जरूरत है। दरसल वजन बढ़ाने के लिए जरूरी नहीं है कि आप ऐट भर कर खाना ही खाएं बलकि वजन बढ़ाने के उपाय में कुछ खास किस्म के खाद परदाद का सेवन कर आसानी से वजन बढ़ा सकते हैं कई लोग सवाल करते हैं कि वजन बढ़ाने के लिए क्या खाना चाहिए क्या प्रोटीन से वजन बढ़ता है कमजोर सरीर से इतना परसान होते हैं कि वे एक हपते में लंबाई बढ़ाने के उपायत तलासते हैं और साथ ही वजन बढ़ाने के तरीके जैसे कई सवालों का जवाब ढोड़ते हैं अगर आप भी इनमेंस से किसी सवाल का जवाब तलास रहे हैं तो यहां जानिए वजन बढ़ाने के लिए क्या खाना चाहिए कौन से फूड आपका वजन बढ़ाने में मदद कर सकते हैं खाना खाने से पहले और बाद में ज्यादा पानी ने पीए लेकिन खाना खाने के बीच में आप एक एक सीप करके पानी भी पी सकते हैं सर्दियों में खाने के दारान हलके गुणिने पानी का सेवन कर सकते हैं खाना खाते समय टीवी ने देखें, मुबाइल का इस्तमाल ना करें, एक्टिव होकर खाना खाएं और खाने पर भी पूरा ध्यान रखें सरीर की तिल के तेल से मालिस करें इससे अप्टमास्पेसिया तो खुलेगी ही, साती हड़ियां भी मजबूत होंगी यह आपके खोन के दोरे को वैतर करने के लिए भी एक अच्छा माना जाता है और यह सरीर के हर अंग तक पोसक्तत को पवचाता है दोस्तो भूलकर भी मोटा होने के लिए ना करें यह चीजे जैसे कई लोग वजन बढ़ाने के चक्कर में जम कर जंक फूट खाते हैं जबकि यह सही नहीं है, जंक फूट बिलकुल ना खाया इसके अलावा ऐसी कोई भी चीज ना खाया जो ना पचे इसके अलावा कई लोग मोटापा बढ़ाने के लिए या फिर वजन बढ़ाने के लिए दवाईया और प्रोटीन सप्लिमेंट भी लेते हैं लेकिन स्वास्त के धिश्च खतरनाक है दवाईयों से आप वजन से गेन तो कर ही लेंगे लेकिन इसके बाद फीचर में जो परसानिया होंगी जो साइड एफेक्ट होंगे उनका अच्छा नहीं होगा आए जानते हैं वजन बढ़ाने के कुछ आसान उपायों के बारे में पहला सूखे खजूर और दूद वजन बढ़ाने के लिए अगर आप सूखे खजूर और दूद का सेवन करते हैं तो आपका वजन बढ़ सकता है सुखी खजूर बिटामिन A, C, E, K, B, 2, B, 6, नियासीन और थियामीन सहित बिटामिन से भरे होते हैं जो हमारे सास्ट और कल्यार के लिए महत्यपूर हैं वे प्रोटीन, चीनी, उरिजा और विटामिन का एक अच्छा स्रोत है जो आपको अधिक वजन डाले बिना प्रयाप्त मास्पेसियों को उपराप्त करने में मद्द करते हैं वजन बढ़ाने की परकिरिया को तेज करने के लिए उन्हें दूद के साथ सेवन करें लगबक 20-30 दिनों में ध्रिश्टमान प्रयडाम देखें अंडा के सेवन करने से फायदा वजन बढ़ाना हो या फिर अपने आपको फिट रखना हो उसके लिए अंडा सबसे बहतरीन विकल्प हो सकता है अंडे में प्रोटीन, फैट और कैलोरी काफी मातरा में होता है जो आपका वजन बढ़ाने में मदद करेगा अगर आप वजन बढ़ाने और दूबले पन से छुटकारा पाना चाते हैं तो उबले अंडे के बीच वाला भाग यानि पीला हिस्सा निकाल कर नया खाएं जिससे आपका सिर्फ वजन बढ़ेगा फैट बढ़ने के चांसे कम हो जाते हैं बहतर होगा कि आप अंडा का सफेद वाला ही अपने डाइट प्लान में सामिल करें क्योंकि इसमें प्रोटिन की मातरा काफी जादा होती है किस्मिस या मुनक्के से वजन बढ़ाएं वजन बढ़ाने में किस्मिस भी बड़ी असरदार है इसे असरदियों में इस्तमाल करें तो ज़्यादा बहतर पेड़ा मिलते हैं किस्मिस में बिटामिन A, C, E और आयरम कॉपर और पर्टैसियम की भरपूर मातरा होती है मुनक्के के बीज में एंटी आक्सिडेंट भी भरपूर मातरा में होती है कबजी की समस्या भी दूर होती है अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं मुनक्के का परियोग करना बहुत ही लापकारी होगा आपके लिए अगर आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो मुनक्के का परियोग जरूर करें मुनक्के में प्रोटैन की मातरा का मौती इसलिए इसके साथ प्रोटैन युक्त पदारतों का परियोग करें वजन बढ़ाने के लिए आप रात को गरम दूद में 5-6 मुनक्य और 1-2 छुहारे मिला कर दूद उबाल ले अब इस दूद को सोने से पहले पीएं और 7 हुबले हुए मुनक्य और छुहारे खा लें इस तरह से 2-3 महिने में ही आपका वजन बढ़ना सुरू हो जाएगा तो आज हमने आपको इस वीडियो में एक बहुत ही अच्छी और आपके स्वास्त संबधित महतपूर जानकारी बताई है तो यदि आप भी अपना वेट बढ़ाना चाहते हैं तो आप हमारे द्वारा बताई गए इन तरीकों का इस्तमाल करके अपना वेट बढ़ा सकते हैं यह वजन बढ़ने का असान तरीका है जिससे अपने बाड़ी को फिट और तंदरुस्त बना सकते हैं तो यदि हमारे द्वारा बताई गई जहनकारी आपको पसंद आए तो सेर करना ना भोलें और यदि आपको इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट बाक्स में कमेंट करके जरूर हमसे पूछ सकते हैं दोस्तो वीडियो को लाइक करना ना भोलें और इससे हमारा कोई वेनफिट्स नहीं होता है बस हमारा मोटिवेशन अब हो जाता है और अगर आप हमारी वीडियो को लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, साथ ले चैनल को सस्क्राइब कर दें और बिल आइकन को दबाने के साथ ही All Notification का उफसन दिखेगा, उसे दबाना बिल्कुल भी ना बोलें क्योंकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको अपके मुबाइल पर मिल जाएं, इसके लिए All Notification जरूर सेलेक्ट करें